दोस्तों, हाल ही में भारत ने उड़ीसा के तट से एक ऐसा कारनामा कर दिखाया जिसने पूरी दुनिया का ध्यान खींच लिया। हमारे वैज्ञानिक संगठन DRDO ने पहली बार सफलतापूर्वक टेस्ट किया है भारत का सबसे advanced integrated air defence weapon system. यह सिर्फ एक सामान्य टेस्ट नहीं था, बल्कि भारत के लिए आसमान की सुरक्षा में एक बड़ा मील का पत्थर है। अब सवाल उठता है कि यह सिस्टम आखिर है क्या और इसकी खासियतें इतनी बड़ी क्यों मानी जा रही हैं। दोस्तों, स्वागत है आपका defence yatra चैनल में। आइए अब इसे आसान भाषा में समझते हैं। IADWS एक मल्टी लेयर्ड एयर डिफेंस कवच। यह सिस्टम पूरी तरह से भारत में बनी तकनीक पर आधारित है। इसका काम है दुश्मन के हवाई हमलों से भारत की रक्षा करना, चाहे वो हो दुश्मन के लड़ाकू विमान, ड्रोन, क्रूज मिसाइलें या आने वाले समय में हाइपरसोनिक हथियार। IADWS इन सबको रोकने और नष्ट करने की क्षमता रखता है। इसकी सबसे बड़ी खासियत यह है कि यह मल्टी लेयर्ड डिफेंस आर्किटेक्चर है, यानी कई परतों वाला सुरक्षा कवच। अगर दुश्मन का एक हथियार पहली परत से बच भी निकले तो अगली परतें उसे खत्म कर देंगी। IADWS के मुख्य हथियार। इस सिस्टम में तीन प्रमुख हथियार शामिल किए गए हैं। Quick reaction surface to air missile. यह सिस्टम तेजी से चलने वाले दुश्मन के एयरक्राफ्ट या मिसाइल को लगभग 30 से 35 किलोमीटर दूर और 15 किलोमीटर ऊंचाई तक मार गिरा सकता है और इसे युद्ध के मैदान या बॉर्डर पर आसानी से तैनात किया जा सकता है और इससे हमारे फॉरवर्ड बेस और मोबाइल फॉर्मेशन सुरक्षित रहेंगी। Very short range air defence system. यह सिस्टम खासतौर पर लो फ्लाइंग हेलीकॉप्टर, ड्रोन और कम ऊंचाई वाले एयरक्राफ्ट को मार गिराने के लिए है। इसकी रेंज लगभग 6 से 7 किलोमीटर है। यह छोटी दूरी पर बहुत कारगर है और लंबी दूरी की मिसाइलों की कमी को पूरा करता है। डायरेक्टेड एनर्जी वेपन या लेजर हथियार। यह इस सिस्टम की सबसे भविष्यवादी तकनीक है। इसमें लेजर आधारित हथियार है जो दुश्मन को स्पीड ऑफ लाइट यानी प्रकाश की गति से मार गिराते हैं। और इसकी सबसे बड़ी खासियत यह है कि यह बार बार इस्तेमाल किया जा सकता है और लागत भी बेहद कम आती है। टेस्ट क्यों है खास? यह टेस्ट इसलिए खास माना जा रहा है क्योंकि यह पहली बार हुआ है जब एक ही सिस्टम में सभी लेयर्स को इंटीग्रेट करके ऑपरेशन में लाया गया। यह दर्शाता है कि भारत अब केवल आक्रामक स्ट्राइक कैपेबिलिटी ही नहीं, बल्कि दुश्मन की एयर सुप्रीमेसी को भी पूरी तरह चुनौती देने की क्षमता रखता है। रणनीतिक महत्व। आज के समय में ड्रोन स्वार्म, स्टेल्थ एयरक्राफ्ट और तेज रफ्तार मिसाइलों का खतरा भी तेजी से बढ़ रहा है। ऐसे में IADWS का यह टेस्ट भारत को एक निर्भीक और आत्मनिर्भर शक्ति के रूप में पेश करता है।
यह अमेरिका, रूस और इजराइल जैसे देशों की एडवांस्ड एयर डिफेंस टेक्नोलॉजी की बराबरी की दिशा में एक बड़ा कदम है। भारत अब रूस के S-400 और इजराइल के Iron Dome पर निर्भर नहीं रहेगा। भविष्य में भारत इन सिस्टम्स का निर्यात भी कर सकता है, जिससे Make in India make for the world mission और मजबूत होगा। भविष्य की युद्ध रणनीति में क्रांति। Directed Energy Weapon यानी लेजर आधारित हथियार आने वाले युद्ध का चेहरा बदल देंगी। ना कोई धमाका, ना बारूद की जरूरत, बस एक लेजर बीम और दुश्मन का हथियार खत्म। यह भारत के लिए न केवल टेक्नोलॉजिकल ब्रेक थ्रू है, बल्कि दुनिया को यह संदेश देता है कि हम भविष्य की लड़ाइयों के लिए तैयार हैं। भारत की सुरक्षा और आत्मनिर्भरता का प्रतीक। पहले हमने स्ट्रैटेजिक मिसाइलों से आक्रामक क्षमता दिखाई और अब इस मल्टी लेयर्ड शील्ड से अपनी रक्षात्मक क्षमता भी मजबूत कर दी है। दोस्तों, DRDO की यह कामयाबी न सिर्फ हमारे सैनिकों का आत्मविश्वास बढ़ाएगी, बल्कि पूरे देश के लोगों में भी गर्व का एहसास जगाएगी। IADWS का यह सफल टेस्ट भारत की वायु सुरक्षा को अभेद्य बनाने की दिशा में एक ऐतिहासिक कदम है। यह सिर्फ एक हथियार सिस्टम नहीं, बल्कि हमारे आत्मनिर्भर भारत, तकनीकी ताकत और रणनीतिक संकल्प का भी प्रतीक है। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है, क्या आने वाले वर्षों में भारत इस तकनीक में अमेरिका, इजराइल और रूस जैसे देशों की बराबरी कर पाएगा या नहीं? अपने विचार कमेंट में जरूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और defence yatra चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।